पीएम नरेंद्र मोदी का जितना भी काम अयोध्या का है वो संविधान को खंडित तो करता ही है, पाखंड अंधविश्वास को फैलाता है। मैं बराबर कह रहा हूं कि एक आदमी इस पूरे मुल्क को नष्ट करने पर लगा हुआ है और और इतिहास उसका अपने आप बन रहा है, उसमें कुछ दो राय नहीं है। मोदी का मैंने वेलकम किया था कि ये भ्रष्टाचार से और हिंदुस्तान में एक नई नई ऊर्जा आएगी, नए तरफ ले जाएंगे। बेरोजगारी, गरीबी, स्त्री बलात्कार, विषमता, भय सब आपने सड़क पर फैला रखा है। आप क्या करेंगे? आप दस साल बाद आप आप क्या करेंगे? आपके पास कोई विकल्प नहीं रह जाएगा सिवाय नंबर दो के रास्ते का समाज में बढ़ने का। आपकी शिक्षा किस क्यों बेच रहे हैं समाज के अंदर शिक्षा? देखिए मैंने लगाया है मेरा विरोध, मुझे मंदिर नहीं चाहिए। आप पाखंड और अंधविश्वास अपने घर रखिए। ये
मतलब देश के 80 परसेंट जो पैसा है वो 20 परसेंट के पास है।
अस्सी राइट अप सवाल आपने बहुत देखिए, उस देश का प्रधानमंत्री जो है अयोध्या में पैसे की होली खेल रहा था अंधविश्वास और पाखंड के लिए, उसका कह रहे हैं मैं विरोध। सात लाख करोड़ की पूंजी का मालिक अडानी जंप करके तीन वर्षों में बारह लाख करोड़ की पूंजी पर गया, दुनिया का धनी बन गया। के अंदर कहीं भी ये बात नहीं लिखा है कि देश का प्राइम मिनिस्टर जो सरकारी खर्च पर भारी था, इतना तो जानते हैं ना कि प्राइम मिनिस्टर का एक एक रुपया सरकार के सरकार का खर्च धन है, उनका अपना निजी कुछ नहीं है, तो पूरे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं। उसके लिए कहीं ये नहीं लिखा है कि कोई प्राइम मिनिस्टर मंदिर, मस्जिद, गिरजाघर, मजार बनवाएगा, फाउंडेशन स्टोन रखेगा या उसमें प्राण डालेगा। ये क्या है? वायोलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। पीएम नरेंद्र मोदी का जितना भी काम अयोध्या का है वो संविधान को खंडित तो करता ही है, पाखंड अंधविश्वास को फैलाता है। और मैं अयोध्या के राम लला का मंदिर और जो इसका मैं विरोध, इस इस पाखंड अंधविश्वास का, आप जानते हैं कितना रुपया उस अयोध्या में बर्बाद किया गया है, न जाने कितना पूजा होता है। हम तो इस घर में भी पूजा हमारा घर कर लेता है, हमारे बगल में होता है, बैठा रहता हूँ, इसमें भगवान नहीं है। और यदि भगवान है तो वह शरीर में ही हो सकता है जहाँ प्राण होगा, पत्थर में तो हो नहीं सकता। वो तो यदि है तो तुम्हारा पाखंड है, वो वही है जैसे यूरोप में बारहवीं, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं सदी में पोप और वहाँ का जो है चर्च का जो अधिकारी थे वो मुक्ति पत्र बांटते थे स्वर्ग में जाने का, वही है जो उन्नीसवीं सदी के मध्य तक जब दयानंद सरस्वती विवेकानंद पाखंड खंडनी पताका नहीं फहराए थे कि ये मूर्ति और मंदिर मंदिर का घोर तरीके से विरोध करते थे दयानंद और विवेकानंद जैसे लोगों का, उसको आप कहाँ पतन कर रहे हैं? आप भारत को जितना मारना हो मार लीजिए, मैं उसका विरोध कर रहा था, आपके चैनल को बता दूं। और
मतलब बीजेपी का भी विरोध साथ साथ में चल रहा है और देश की जो शिक्षा पद्धति है,
मैंने बीजेपी का नाम लिया, मैंने बीजेपी का नाम लिया।
आपने नरेंद्र मोदी का नाम लिया।
मैं बराबर कह रहा हूं कि एक आदमी इस पूरे मुल्क को नष्ट करने पर लगा हुआ है और और इतिहास उसका अपने आप बन रहा है, उसमें कुछ दो राय नहीं है। यही गोरखपुर है जब 2014 में टी टी पर चर्चा उनका कार्यक्रम एक चला था, आप तब चैनल में नहीं आए होंगे, चौदह की बात कर रहा हूँ। वेलकम उनका हो रहा था, उनके नाम का अनाउंसमेंट हो गया था कि मोदी ही प्रधानमंत्री के रूप में उछाले गए थे। तो उन्होंने अपना प्रचार इसी तरह से चालू किया कि वो चाय वाले हैं और उन्होंने चाय पर चर्चा चालू कराई। तो बनारस में चैनल लगा और एक टीवी गोरखपुर में लगा था। गोरखपुर में उस समय जो बड़े जो ये जो गली गली ऊपर आए हैं ना छिछोर बनोर, जो उनके चमचा चाटुकार, किसी का पता नहीं था। मैंने वेलकम किया था, जाइए इंटेलिजेंस में और पूरे पुलिस में जाइए, जांच के पता करिएगा। मैं मैं उसका वेलकम था, छः हज़ार रुपये मेरा लगा था मोदी का, मैंने वेलकम किया था कि ये भ्रष्टाचार से और हिंदुस्तान में एक नई नई ऊर्जा आएगी, नए तरफ ले जाएंगे। बेरोजगारी, गरीबी, स्त्री बलात्कार, विषमता, भय सब आपने सड़क पर फैला रखा है। हिंदू मुस्लिम अलग नफरत बांटा। आप जो है एक्सप्रेसवे और इंटरनेशनल एयरपोर्ट दे रहे हैं, मंदिर निर्माण करा रहे हैं, उसी से हमको रोजगार मिले लगा, वहीं से दवा मिलेगी, वहीं से हम पढ़ेंगे लिखेंगे। क्या करना चाहते हैं हिंदुस्तान का, बताइए?
शिक्षा पद्धति पे भी सवाल प्रश्न
क्या कुछ नहीं, रसातल में चला गया है। आप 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 क्या करेंगे? आप दस साल बाद आप आप क्या करेंगे? आपके पास कोई विकल्प नहीं रह जाएगा सिवाय नंबर दो के रास्ते का समाज में बढ़ने का। आपकी शिक्षा किस क्यों बेच रहे हैं समाज के अंदर शिक्षा? देखिए मैंने लगाया है मेरा विरोध का।
पे लिखा हुआ है, मंदिर नहीं, फ्री शिक्षा, फ्री चिकित्सा, फ्री न्याय, फ्री रेल संचार दो, रोजगार पेंशन दो,
बस हमको ये दे दीजिए, मंदिर मत दीजिए।
मंदिर नहीं दें।
नहीं, बिल्कुल नहीं चाहिए। जिसको चाहिए वो वो मांगे, मुझे मंदिर नहीं चाहिए। आप पाखंड और अंधविश्वास अपने घर रखिए, पूजा करिए। अब मंदिर बना
लेकिन सर इस लड़ाई में इस लड़ाई में आप अकेले नजर आ रहे हैं।
जी तो मैं अकेले हूँ, गांधी भी अकेले था। आपको कैमरे को बता दूं कि गांधी भी अकेले था जब तैंतीस करोड़ छत्तीस करोड़ की आबादी थी। जब गांधी को मारा गया तो गांधी भी अकेले था। जो जो देश जो जो देश जो अंधविश्वास और पाखंड और हिंदुत्व के हुड़दंगाई जिस गांधी को गन डाउन कर सकते थे, वो मैं क्या हूँ? मैं तो मैं तो दुर्भाग्य सौभाग्य बस वही गूगल जो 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 इंटरनेशनल मीडिया का वो है, वही गूगल हमको भी गांधी न जाने किस दृष्टिकोण से गांधी घोषित कर दिया है। तो मैं गांधी, मैं भी आज अकेला हूँ। मैं अकेला अकेला आप समझते हैं तो अकेला समझिए, और यदि अकेला
संपूर्ण संपूर्णानंद मल जी हैं और यकीन मानिए कि गोरखपुर नहीं, आसपास के क्षेत्रों में, पूर्वांचल में मैं बात कह लूं कि जब भी कोई बात विकास को लेकर होती है, जब भी कोई बात शिक्षा शिक्षा नीति पे होती है, जब भी नीचे दबे कुचले जो तबका है उसके लिए आवाज उठाने की बात होती है, तो गांधी प्रतिमा के नीचे कईयों बार संपूर्णानंद मल जी वहां पे आंदोलन करते हुए नजर आए हैं।
जुर्म के जी बिल्कुल आप
क्या आपको लगता है कि इस सरकार में आपके आंदोलन का सरकार पर कोई असर हो रहा है?
जी बिल्कुल असर होता है। वो असर का ही नतीजा है कि जब भी मैं अभी शिक्षा मित्रों और अनुदेशकों के लिए लखनऊ सत्ताईस को जा रहा था इको पार्क में, और मुख्यमंत्री जी को ऑनरेबल सीएम को मुझे ज्ञापन देना था और मैं सबको बताया था, इनको भी बताया था। और मुझे गोंडा, गोंडा जो है टोल प्लाजा पर भारी पुलिस बल लगा के अरेस्ट किया गया, वहाँ से ले आया गया। आवाज़ मेरी इनके कान तक जाती है। अलग बात है कि सुन नहीं रहे हैं, बहुत सारे अच्छे काम हो सकते हैं। कोई देखिए, गवर्नमेंट एंड ऑन कॉन्स्टिट्यूशनल है, डेमोक्रेसी नहीं है। बहुत बहुत साफ साफ, यदि आपको किसी मुल्क को मारना है तो उसकी शिक्षा को मार दीजिए। हमारी सब कुछ हमसे छीन ली गई है। जुआ अभी बदहोश है, न जाने किस दिशाओं में भाग रहा है। आपकी पीढ़ी कहाँ भागती चली जा रही है मैं तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं यकीन के तौर पर कहता हूँ कि भारत की युवा पीढ़ी म्यूट हो चुकी है। म्यूट, म्यूट डिक्शनरी में जाके खोजिएगा, मैं वीडियो पर इसका अर्थ म्यूट, भारत की युवा म्यूट हो चुकी है, निर्धन कंगाल हैं। 80 करोड़ लोग यार, 80 करोड़ लोग पाँच, पाँच किलो, पाँच किलो अनाज में अपना जीवन तलाश रहे हैं।
कभी आजाद
22 करोड़ लोग 22 तारीख को 22 लाख दिया जला रहे थे, अब 22 करोड़ लोग जो है कुपोषित हैं इस मुल्क के अंदर। आपको समझ में नहीं आ रही है क्या हो रहा है? बोलिए, और क्या बोल रहे थे? कभी कुछ कह रहे थे?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा था जिस 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा जब हुई तो आपके घर के बाहर दो पुलिस थी।
हमारे घर के पास 7-8 पुलिस थी, वो तो 2 दरोगा यहाँ, इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर शाहपुर और S S, S S I Shahpur न जाने के लिए रोक रहे थे हमको।
किस चीज़ के लिए रोक रहे थे?
सुबह सिपाही तो
क्या प्लानिंग थी आपके उस दिन के लिए?
हमारा सत्याग्रह करना था, इसका विरोध करना था इस पाखंड अंधविश्वास का अयोध्या में। और मुझे यही डिमांड थी, यही तख्ती लिख के रखा हुआ था, उसी दिन का लिखा हुआ है, यह यही हमको चाहिए। हमको फ्री शिक्षा क्यों नहीं देते हो? फ्री शिक्षा दो, फ्री जस्टिस दो, फ्री हेल्थ चिकित्सा ऐसे मेडिसिन दो, और इसके बाद जो है फ्री संचार दो, रेल, हम कहीं बैठ के जाएं आराम से, कहीं आए, कोई पैसा ना हमारे पास है। पैसा 100 करोड़ लोगों के पास एक रुपया नहीं है, 5 किलो अनाज पर जीते हैं, 22 करोड़ लोग कुपोषित हैं, न उनके बच्चे शिक्षा पाते हैं, सब झूठ है इस देश के अंदर। हाईवे और इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनवा के और एक वंदे भारत ट्रेन दे के और हवा हवाई करके 20 से 25 करोड़ लोग इस देश में सुखी हैं, जो बड़े लोग हैं, उद्योगपति हैं, पूंजीपति हैं, माननीय हैं, आईएएस अफसर हैं, बड़े अफसर हैं, प्रोफेसर्स हैं, जो लाख से ऊपर वेतन पाने वाले हैं, जो, जो बिचौलिए दलाल हैं, जो पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल क्षेत्र में लगे हैं, जो, जो अन्य काम करते हैं, ब्रोकरेज का काम करते हैं, ये
मतलब देश के 80% जो पैसा है वो 20% के पास है।
अस्सी पर, हाँ, राइट। अब सवाल आपने बहुत देखिए, अब आपको फंडामेंटली बता दें कि 80% जो रिसोर्स एंड कैपिटल है वह कैप्टेड, कैप्ट है किसके द्वारा? 10% लोगों के द्वारा। और बड़ी बात सुनिए, केवल 7 ऐसे लोग हैं देश के धनी लोग, 7, जिनके पास क्या है, भारत के पूरे एनुअल बजट एनुअल बजट जो 36 लाख करोड़ पिछले साल था, इस लाख अड़तीस चालीस जब भी हो, एक फरवरी को बजट पेश होगा, वो सात ही लोगों के पास कैपिटल है। और पूरे बजट का एक बटे तिहाई कैपिटल अकेले अडानी के पास है, जिसके गहरे रिश्ता सबूत जो है इनके साथ हैं। वह मुल्क में, जिस मुल्क में 80 करोड़ लोग 5 किलो अनाज में अपनी जीवन तलाश रहे हैं, 22 करोड़ कुपोषित हैं, जिसमें 60 प्रतिशत बच्चे हैं, जिनकी कड़ाही में बनने वाली तरकारी तेल में नहीं पानी में बनती है, जो रोटी पानी से सान के खाते हैं, उस देश का प्रधानमंत्री जो है अयोध्या में पैसे की होली खेल रहा था अंधविश्वास और पाखंड के लिए, उसका कह रहे हैं मैं विरोध, उसका विरोध तो मैं
लेकिन यही देश की गरीब जनता जो है सर जिता रही है नरेंद्र मोदी को और बीजेपी को।
बिल्कुल जिताएगी जब उसको उसको मैंने बोला ना कि अस्सी करोड़, सौ करोड़ लोग ऐसे हैं जो दिन भर काम करके फेफड़ा बेदम हो जाता है, उनको 500 की नोट जानते हैं क्या है, 5 अरब के बराबर है, उनको 500 रुपया दे दिए, 5 किलो अनाज दे दिए, वेंटिलेटर पर रख दिए, वो बस वो समझता है कि बस जो डेमोक्रेसी हो गई, हम पीएम बन गए, हमको सब कुछ मिल गया, वोट खरीद के जो भी वोट में, और इसके पहले भी यही सब सरकारें करती रही हैं, कोई ये नरेंद्र मोदी का मामला नहीं है। इसके पर आज तक इन लोगों ने, आज तक इन लोगों ने धीरे धीरे गरीब मुल्क होता गया, थोड़े से लोग पैसे को कब्जा में लेते गए, ज़्यादातर लोग गरीब बढ़ते, 36 करोड़ गरीब थे, 36 करोड़ गरीब थे कोरोना के पहले, एकाएक इकतीस अस्सी करोड़ गरीब कैसे हो गए? इधर गरीब बढ़े और इधर पूंजी जो है, थोड़े से जो दवा व्यवसायी थे, बड़े पूंजीपति थे, कोरोना काल में छः सात लाख करोड़ की पूंजी का मालिक अडानी जंप करके 3 वर्षों में 12 लाख करोड़ की पूंजी पर गया, दुनिया का धनी बन गया। क्या करता है? कौन सी आरबीआई है क्या उसके यहाँ? कौन सी मजदूर से ज़्यादा कोई कुदाल चलाता है? ज़्यादा हमको बताइए। होने वाली है। और नहीं जो वंदे भारत है, हम 130 रुपये में लखनऊ जाने के लिए तलाशते हैं अपनी इंटरसिटी को, आप हमको 1600 की और 800 की ट्रेन दे रहे हैं और दफड़ी बजा रहे हैं। हमारी पैसेंजर गाड़ियां, पुरानी मेल गाड़ियां चबा गए, जिसमें हम आ, आराम से जाते थे, थोड़ा सा पैसा दे के जाते थे, 10 रुपये में हम देवरिया की यात्रा करते थे पैसेंजर गाड़ी से 1.5 घंटे में। क्यों आपने निगल लिया? क्या करना चाहते हैं हिंदुस्तान के साथ? कितने लोग, मुट्ठी भर लोग हिंदुस्तान की सारी दौलत दबा के रख लिए हैं, बाकी जो है, बाकी फटे हाल हो गए हैं। यही देश है क्या? ऐसे ही चलेगा क्या?
तो ये संपूर्णानंद मल जी थे और जिस तरीके से बेबाकी से इन्होंने सारे सवालों का जवाब दिया और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें जो आपको अभी सुनने को मिली होंगी, इस पर क्या आप इनकी बातों से इत्तेफाक रखते हैं या नहीं रखते, जो भी चीज़ें हैं comment बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि इससे ये पता चलेगा कि देश की जो आबो हवा है वो किस तरफ जा रही है। युवाओं को लेकर बहुत बड़ी बात इन्होंने कही कि युवा वर्ग जो है वो म्यूट हो गया है और म्यूट मतलब कि चुप्पी साध लिया है, मतलब उसके पास मौन।
म्यूट हो गया, म्यूट नहीं, म्यूट मतलब, म्यूट मतलब बहुत गंभीर नहीं, नहीं बेटे, म्यूट वो साइलेंस नहीं है। म्यूट, म्यूट का मतलब बहुत बड़ा मतलब है, कई मतलब होता है। आप भी डिक्शनरी में देखिएगा, दर्शक जो हैं आप नहीं जानते हैं कोई बात नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है कि शब्द जाने, आप पढ़िएगा उसको, लोगों को बताइए वो पढ़ें। म्यूट हो गया है। और सरकार को मैं बता दूं, इनको बोला ना कि देखिए जीएसटी ख़त्म कर दें खाने पीने के आइटम पर, जीएसटी 16 परसेंट कर दें, 28 परसेंट जीएसटी डाका टैक्स है, और चलने फिरने के निजी गाड़ियों पर टोल टैक्स ख़त्म कर दें। जब मैं उतरूंगा ना पूरे देश की राजधानियों में अट्ठाईस उनतीस प्रांतों में चल के एक एक दिन का सत्याग्रह करूंगा ना, इसे बैठ के केवल इनकी इनकी बात बता दूंगा ना नरेंद्र मोदी की, ऑनरेबल पीएम की, तो उसी दिन ख़त्म हो जाएंगे। अपनी बात अपनी बात भी ये रिवाइव करके अपना भी अतीत देखने लायक इनको इनकी इनका कलेजा फट जाएगा कि मैंने क्या किया है। इनके सत्ता का पतन तो ऐसे ही अपने आप हो जाना है, करना नहीं है किसी को, अपने आप होना है। मनुष्यता के धर्म का निर्वहन करें। और जिस जिस पार्लियामेंट को ये समझते हैं कि फरिश्ता का दिया हुआ भवन है, वह पार्लियामेंट ब्रिटिश वायसराय इरविन का बनवाया हुआ पार्लियामेंट है, जिसकी पहली प्रोसीडिंग में इरविन इरविन बैठा हुआ था और विट्ठल भाई प्रोसीडिंग कर रहे थे। अब भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने बम मारा था उसमें इन बहरों को सुनाने के लिए। वही पार्लियामेंट है, इंपीरियल लेजिस्लेटिव असेंबली हुआ करती थी अंग्रेजी ज़माने में, जिसको आज संसद कहा जाता है, उसमें ये लोग जाने के भूखे हैं। मैं उस सदन को, उस संसद को भगत सिंह, अशफाकुल्ला खां और गांधी जितना मानते थे उससे ज़्यादा नहीं मानता हूं। जब तक इन नेत्रों में रोशनी रहेगी तब तक चुनावों की प्रक्रिया में और उस सदन की तरफ ताकने का दुस्साहस नहीं करूंगा, विरोध उनका जिंदा रहूंगा तब तक करूंगा।
संपूर्णानंद मल्ल जी थे, इनकी बातों से इत्तेफाक रखते हैं या नहीं, अपनी प्रतिक्रिया जो है वो comment बॉक्स में जरूर दीजिएगा। बने रहिए गोरखपुर पोस्ट के साथ।